आप चाहे सर्विस में हैं या फिर रिटायर हो चुके हैं, यदि आप सर्विस में हैं तो आप एनओसी ले लीजिए, यदि आप रिटायर हो गए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, तो दोस्तों आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों सिविल में आप अधिकारी भी बन सकते हैं। किस प्रकार से पूरी कार्रवाई करना है, कहां पर वैकेंसी निकली है, तो देखते हैं इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी हेल्पफुल लगे तो कृपया वीडियो को लाइक करके हमारा उत्साह जरूर बढ़ाएं। अपने दोस्तों को यदि बताना चाहते हैं तो आप शेयर कर सकते हैं, अन्यथा कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आपको वेबसाइट का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां पर जा करके आप लोग पूरा नोटिफिकेशन रीड कर सकते हैं। वहां पर जरूरी जानकारियां लिखी गई हैं। तो दोस्तों आप चाहें तो किसी भी ब्राउजर में आज जॉब डॉट कॉम लिख करके सर्च भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके सामने एक वेबसाइट खुल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे कि ग्राम पंचायत अधिकारी रिक्रूटमेंट से संबंधित यह पूरी जानकारी है और पहला पोस्ट जो मिलेगा आपको यहीं पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर इसका जो लिंक है वह मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दूंगा। तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो कि ग्राम पंचायत अधिकारी। तो दोस्तों आप लोग इसमें अधिकारी बन सकते हैं। कुल मिलाकर के इसमें पोस्ट हैं एक हजार चार सौ अड़सठ। और दोस्तों इसमें जो प्रक्रिया है वह दोस्तों शुरू होने वाली है 23 मई 2023 से। और यह जो अंतिम आपको मौका मिल रहा है ऑनलाइन फॉर्म को भरने का वह है दोस्तों 12 जून 2023। और यदि आपका कोई भी समस्या आ जाती, कहने का मतलब आवेदन में यदि आप कोई संशोधन करना चाहते हैं यानी कि कोई शुद्धिकरण करना चाहते हैं तो आपको 19 जून तक का मौका दिया जाएगा। आप लोग इस फॉर्म को ऑनलाइन माध्यम से ही भरेंगे। और दोस्तों आपको जो शुल्क जमा करना है उसकी आखिरी तारीख भी 12 जून ही रखी गई है। अब दोस्तों इसमें शुल्क कितना रुपए जमा करना है और क्या एलिजिबिलिटी है पहले तो मैं वह बता देता हूं। तो दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि शुल्क मात्र इसमें रजिस्ट्रेशन शुल्क यानी प्रक्रिया शुल्क जो है वह पच्चीस रुपए सभी के लिए रखा गया है। अनिवार्य शैक्षिक योग्यताएं हैं उसके बारे में ध्यान देना है। तो दोस्तों जो इसके लिए पढ़ाई लिखाई मांगी गई है वह बारहवीं क्लास पास होना चाहिए। अब चाहे आप माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश से इंटरमीडिएट की परीक्षा पास किए हो यानी बारहवीं पास किए हो, या फिर दोस्तों अन्य कहीं भी कोई भी किसी भी सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष परीक्षा आपने पास की हो। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर एक चीज विशेष मांगी गई है जो कि दोस्तों है नाइलिट, जिसे कि पहले डोएक के नाम से जाना जाता था, उसके द्वारा जारी किया गया कंप्यूटर का प्रमाण पत्र जिसे आप ट्रिपल सी कहते हैं वह आपके पास अवश्य होना चाहिए आखिरी डेट तक, जिस तारीख को फॉर्म भरने की आखिरी डेट यानी 12 जून रखी गई है, तब तक आपके पास वह होना चाहिए। इसके साथ ही आप उत्तर प्रदेश का डोमिसाइल सर्टिफिकेट जरूर बनवा लें। इसके साथ ही जो आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसका जाति प्रमाण पत्र अवश्य आपके पास होना चाहिए। जो लोग ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं वह लोग ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट जरूर बनवा लें, क्योंकि यह भर्ती सभी के लिए है। स्पेशली मैं सिर्फ आर्मी पर्सन, एयरफोर्स या नेवी के जो लोग हैं यानी कि डिफेंस में सेवाएं करते हैं उनके बारे में यहाँ पर बताने के लिए वीडियो बनाया था। लेकिन चूंकि यह ओपन कैटेगरी के लिए भी है तो दोस्तों सभी प्रकार के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। अगर उम्र की बात करें तो जो सामान्य कैंडिडेट हैं उनके लिए 18 साल से लेकर के जो 40 वर्ष की सीमा है वह रखी गई है। और दोस्तों जो अन्य विभिन्न कैटेगरियों के लोग हैं उनको नियमानुसार छूट दी जाएगी। और जो भूतपूर्व सैनिक हैं उनकी जो वास्तविक उम्र है उसमें से सर्विस वाली उम्र घटाने के बाद जो भी बचती है वह यहाँ पर मानी जाएगी और उस पर भी नियमानुसार छूट दी जाएगी। इसके साथ ही जो लोग सेवा कर रहे हैं और दोस्तों वह लोग अपने एम्प्लॉयर से वहां पर एनओसी ले लें तो दोस्तों वह लोग इसमें आराम से अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि इसका जो चयन है वह आपको किस प्रकार से होगा। तो दोस्तों जो भी लोग पेट 2022 की परीक्षा में बैठे थे वह लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। जैसे ही आप आवेदन कर देते हैं उसके बाद दोस्तों आपकी एक कट ऑफ जारी की जाएगी, जिसके आधार पर आप लोगों के लिए मुख्य परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा और मुख्य परीक्षा में आए हुए नंबरों के आधार पर आपको वहां पर जो आपके द्वारा डॉक्यूमेंट अपलोड किए गए हैं उनकी जांच के लिए बुलाया जाएगा। और यदि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप सफलतापूर्वक क्रॉस कर लेते हैं तो उसके बाद दोस्तों जो आपने लिखित परीक्षा में अंक अर्जित किए थे यानी कि हासिल किए थे उसी के आधार पर आपका रिजल्ट बना करके तैयार किया जाएगा और जो भी लोग मेरिट में होंगे उनको नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों आप लोग ग्राम पंचायत अधिकारी आसानी से बन सकते हैं। इससे जुड़ी हुई तमाम जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। यहाँ पर आपको आधिकारिक वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, आवेदन किस प्रकार से करना है वो भी आपको यहाँ पर मिलेगा, कहाँ पर करना है, अगर रजिस्ट्रेशन कहाँ पर करना है, उसके साथ ही भर्ती का नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ जहाँ पर लिखा हुआ है उसी पर आप क्लिक करके उस जो आपका नोटिफिकेशन है उसको भी यहाँ पर डाउनलोड कर पाएंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं सीधे ही ऑफिशियल वेबसाइट खुल गई है और यहाँ पर जो विज्ञापन जारी किया गया है वह आपको दिखाई दे जाएगा। जैसा कि आप लोग नोटिस बोर्ड के अंतर्गत भी देख रहे हैं, दूसरे नंबर पर आपको यही नोटिफिकेशन लिस्टर दिखाया गया है और इस पर क्लिक करके आप लोग इसको डाउनलोड करके पूरी की पूरी जानकारी देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी लगी होगी। कृपया वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही पहली बार यहाँ विजिट किए हैं, ऐसी ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के निशान को जरूर दबाएं।